तो विल्कम फ्रेंड्स, विल्कम टू न्यू कॉंसेप्ट, ओके, आज हम जानेंगे दे कॉंसेप्ट आप यंग माडूलस, यंग माडूलस क्या होता है, तो देखो, सिंपल सी चीज़ है, हम एक बार लेते हैं, आइरन की, ओके, इसकी लेंग्थ ले लो L, और उसका, मुलब क्रॉस सेट्शन एरिया ले लो A, ये एक बार है, ठीक है, इस बार पर हम फोर्स F लगाकर, चाहे ऐसे दोनोर से फोर्स F लगाओ, चाहे क्या करो, कि बात वही है, चाहे एक तरफ इसको ऐसे फिक्स कर दो, यहां पर, और अब हम नीचे ऐसे फोर्स लगाकर, इसको खीच रहे, ठीक है, तो देखो, जंग माडूलस क्या होता है, इसका अप्लीकेशन कैसे करते हैं, तो देखो, जब तक फोर्स लगाने पर, अब्जेक्ट हमारा, लीनियरली इलास्टिक बिहेवियर करता है, लीनियरली इलास्टिक बिहेवियर करता है, लीनियरली लिएस्टिक मतलब हम इसके पहले आपको बता चुके है, अगर ये टर्म कहीं पर आता है, तो इसका मतलब है कि वो हुक्स लौफ आलो करता है तो जब तक अब्जेक्ट हमारा जिस पर हम फोर्स लगा रहे हैं वो हुक्स लाव फालो करता है यानि वो लीनियरली इलास्टिक बिहेविए लिनियरली के आप समझ रहें कि प्रपोरशनल टू इस ट्रेन यह लॉफालो करता है और इलास्टिक बिहेवियर भी कता याद रखना तो आप समझ रहें कि वो हुक्स लाव फालो कर रहा है तो इसी पर जब हम इक्वैल्टी का यह निसान लगाते हैं साइन लगाते हैं तो स्ट्रेस इक्वल टू स्ट्रेन और बीच में एक कॉंस्टेन्ट आता है E E इक्वल टू स्ट्रेस बाई स्ट्रेन जंग मॉडूलस इज स्ट्रेस बाई स्ट्रेन्ट और यहाँ पर जो स्ट्रेस है वो टेंजाइल या कंपरसिव स्ट्रेस लेते हैं इन इन यूनी डारेक्शन किसी डारेक्शन की और जैसे जैसे यहाँ पर इस कंडीशन में अगर आप देखें तो स्ट्रेस वही है फोर्स डिवाइड़ बाई एरिया और स्ट्रेन क्या है अगर यह रॉड या यह बार मानलो जैसे आपने एक्जाम पर लिया फोर्स लगाने पर थोड़ा बढ़ गई इसे डेल्टा एल लेंग्ट तो स्ट्रेन जो होगी वह भी उसको बोलेंगे लॉगी ट्यूडिनल स्ट्रेन और लॉगी ट्यूडिनल स्ट्रेन होती है देल्टा एल डिवाइड़ बाई लॉग ये आप जानते हैं यह मापको बता चुके हैं तो यंग मौदूलर्स होता है इस्ट्रेस डिवाइड़ बाई इस्ट्रेन जो हमारा आपजेक्ट है dv फोर्स लगाने पर जब तक hooks law follow करे मतलब मतलब जब तक वो elastic behavior दे और linearly elastic behavior दे linearly linearly मतलब जब तक उसमें लगने वाला stress proportional to strain रहे जब तक ये संबंद रहे और ये चीज रहे तभी तक ये young modulus picture में आता है जंग modulus is stress divided by strain समझना है या कि इस्ट्रेस की unit आप जानते हैं Newton पर अगर ये area मीटर स्क्वार में ले लो तो Newton पर मीटर स्क्वार स्ट्रेंड की कोई unit नहीं होती क्योंकि length divided by length यानि ये यूनिट लेस है तो आप समझ रहें कि जो यंग modulus की जो यूनिट आएगी वह वही आएगी जो stress की unit आएगी यानि फोर्स की यूनिट निउटर्स पर लेकिन तो यूनिट है यूनित यूनिट यूनिट वही आएगी जो stress की यूंग मादूलस Young modulus किसी material की पहचान होती है जब तक वो hooks law follow करता है हर material का एक young modulus होता है जब तक वो hooks law follow करता है तब तक young modulus किसी material का पहचान है ठीक चलो इसी बार को जड़ा example लो तो E equal to stress sigma की जगए पर force divided by A और strain की जगए पर delta L यानी change in length divided by original length तो यहां से अगर आप देखो तो आप equal to F L divided by delta L A तो delta L equal to कितना जाएगा F L divided by E A यानी अगर किसी हमको bar की length पता हो या rod की length पता हो उसका area पता हो वो किस matter की बनी है किस material की बनी है वो material का हमको young modulus E पता हो और वो hooks law follow कर रही हो तो कितना force लगाने पर उसमें कितना elongation आ जाएगा वो हम यहां से डाइरेक्ट निकाल सकते हैं इस पार्मूले से समझ में आ या तो यह आप याद रख सकते हैं तो young modulus क्या होता है वो भी आपको समझ में आ गया और उसकी मदद से किसी बार पर किसी सिंगल यूनी डारेक्शन में force लगाने पर कितना elongation होगा वो आप ऐसे निकाल लेंगे इस हुक्स ला की मदद से यह हुक्स ला है यह फाइनली है हुक्स ला मेंली यह है जब उसको यंग माडूलस का यूज करते हैं तो वो यह हो जाता है तो आई थिंक आपको यंग माडूलस क्या होता है किसी material का वो कब यूज किया जाता है हुक्स ला हुक्स ला को यंग माडूलस के थ्रू कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और इसकी मदद से किसी बार पर फोर्स लगाकर उसकी कि लिंग्थ में कितना चेंज आएगा वो हम यहां पर इस फार्मूले से जान सकते हैं तो आई थिंक आपका यंग माडूलस क्लियर हुआ ठीक है अब मिलते हैं दो और केसिस में ठीक है दो और केसिस में जाहर सी बात है कि अभी हमने टेंजाइल फोर्स लगाया मतलब जूनी डेक्सिनल फोर्स लगाया ऐसा केस अभी हमने दो और केसिस एक सीर फोर्स लगाना जिसमें सीर इस्ट्रेश डेवलप होती है और एक केस था जिसमें किसी बाडी को किसी एक प्रेसराइज़ इन्वायरमेंट में डाल देना जिससे उसके वालूमेट्रिक उसमें चेंज आता है जहां पर वालूमेट्रिक स्ट्रेश पैदा होता है तो वो दो केस नेक्स्ट एपिसोड में किलियर कर लेते हैं यह जो था वो सिर्फ जंग माडूलस के कॉंसेट थी ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में झाल झाल